हेलो फ्रेंट्स कैसे हो आप सभी अभी नाइट के बज़े हुए हैं दो या ढ़ाई के सम्थिंग मुझे तो पता भी नहीं था साब ने वीडियो बनाया है मेरी कल इवनिंग से थोड़ी खराब थी तो इसकी जासे मुझे बहुत सारी मुझे वगेर हुई और यह दूसरे दिन मुझे होस्पिटल में लाया गया बिल्कुल भी रिलक्स नहीं मिला नाइट को लग भग में ढाई बज़े तक वो मेंटिक करती रही लूज मोशन हो गया तो उसके बार डॉक्टर को चेक अप करवाया तो उन्होंने कहा कि आपको फूड पोईजनी हो गी है और इसकी जासे मेरे पेट में भी बहुत जादा दर्द होने लगा कर इतनी वो मिटी होई ना कि पेट पे जोल पड़ रहा थो तो एकदम से पेट दुखने लगा तो ड दवाई का था और वो मैंने खा लिया और डॉक्टर ने कहा है कि अभी जो सिजनेवल फूट आ रहे हैं न वहीं आप खाई है इसके अलावा आप खाऊगे तो उन्हें में दवाई वगेरा आती है तो इसी फूट पोजिजन हो जाता है और अभी जाके मुझे थोड़ा तो जाके थोड़ा सा अच्छा फील हुआ थोड़ा सा वो मेंटिक मगेरा रुकी है थोड़ा हलका फील हो रहा है कल से मैंने कुछ खाना वाई ना भी नहीं खाया क्योंकि जो भी खाती हूना तो इसे मन करता कि अभी उल्टी हो जाएगी और यहां पर सिस्टर आई है यह खतम हो जाएगी उल्कोष तो यह वाली ड्रीप आपको चला देंगी तो यहां पर लगभग मुझे तीन से चार घंटी हो गए हैं और अब जाके थोड़ा अच्छा फील हो रहा है और इसी वज़ेसे मैं व्लोग अगरे नहीं डाल पा रही पिसले कुछ दिनों से में तब बिल्कुल भी ठीक नहीं चल रही कभी कुछ कभी कुछ हो जाता है तो इसी वज़ेसे मैं व्लोग अगरे नहीं बना पाती हूँ नहीं डाल पाती हूँ कोशिस करूँ ही जैसे ही मैं थोड़ी ठीक हो जाओं मेरी हैल्थ विल्कुल रीकवर हो जाए तो फिर से मैं कंटिनू लो वगेरे बना के डालू बोडी में इतना ज़्यादा रीकनेश हो गया ना कि बिल्कुल भी हिम्मत नहीं रहती बना कुछ भी मैंने कल साम से नहीं खाया था बिल्कुल लो फिल हो रहा था मेरे को भी हिम्मत नहीं थी तो यहाँ पर देखो चार घंटे के बाद जब मेरी मेरी मेडिसन मेरे को लग चुकी थी 90% मेडिसन लग चुकी जी इंजिक्शन वगिर है डिप भी मेरी continue चल रही थी तब जाके बहुत अच्छा फिल हो रहा था मैं यहाँ पर mobile चला रही थी अब ऐसा लग रहा था कि हाँ अब ठीक है वरना तो कल से तो यह हो रहा था कि पता ही नहीं क्या हो गया लीक वर कैसे होंगे ऐसा फिल हो रहा था थैंक यू